बच्चों, आज हम बात करने जा रहे हैं डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन ने कक्षा नाइन्थ के लिए गणित का जो वर्कशीट जारी किया, प्रैक्टिस पेपर जो जारी किया है उसके बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसा कि ज्ञात है जो कि एस ए वन का पेपर अब नज़दीक आ गया है, तो उसमें आपको 40 नंबर के प्रश्न आएंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा, टाइम होगा 90 मिनट। उसमें आपको 50 MCQ बहुविकल्पीय प्रश्न आएंगे, जो तीन खंडों में होगा, ए बी सी, अ ब स। खंड अ में, एक खंड में पच-, 20 क्वेश्चन होंगे, जो 16 आपको कोई भी 16 करने हैं। दूसरे में 20 प्रश्न होंगे, वहां भी कुल 16 करना है। और केस स्टडी में कुल द्रा-, 10 प्रश्न हैं, जिसमें से किन्हीं 8 प्रश्नों के हल करना है। प्रत्येक प्रश्न के एक उत्तर है, एक अंक है। प्रत्येक प्रश्न में 4 विकल्प दिए जाएंगे, इनमें आपको केवल एक विकल्प का चयन करना है। और नेगेटिव मार्किंग नहीं है, कैलकुलेटर का प्रयोग जैसा कि आपको ज्ञात है जो कि इसमें नहीं होता, कोई ऐसा भी ऐसा मटेरियल जिसका, अ, गणित में या कहीं भी उसका इस्तेमाल हो, उस डिवाइस को, उस डिवाइस से बचें। तो देखिए, जो आपको जो सेवा, अ, सिलेबस दिया गया है, तो सिलेबस में 40 नंबर का वेटेज है और 40 में अब 50 क्वेश्चन पूछ रहा है, तो यानी यहाँ पे इससे 25% एक्स्ट्रा है, यानी आप कम सब्जेक्ट, कम, अ, उस पे भी, कम तैयारी पर करके भी आप अच्छे नंबर प्राप्त कर सकते हैं। किसी आप, अ, 2-3 चैप्टर को बढ़िया से पढ़ ले तो, क्योंकि 25% हर, अ, चैप्टर से 1-2 क्वेश्चन एक्स्ट्रा आएगा। अ, 10 क्वेश्चन है और लगभग 7 चैप्टर आ रहे हैं नाइन्थ में, तो हर, अ, चैप्टर से 1 या 2 ए-, सवाल एक्स्ट्रा पूछा जाएगा। तो वो एक तरह से आपके लिए बोनस के अंक ही है। कम तैयारी में हो सकता है आपको वो सवाल, अ, किसी चैप्टर की बढ़िया से तैयारी है तो वो नंबर आ सकता है। तो आइए अब वो, अ, सवाल की तरफ चले, देखिए कैसे सवाल है। अब आइए, जो पहला सवाल दिया है, एक प्रतिवर्ती कोण, रिफ्लेक्स एंगल किसको कहते हैं? रिफ्लेक्स एंगल जिसका वैल्यू होता है, अ, देखिए 90 से अधिक को तो हम क्या कहते हैं, 90 से अधिक को अधिक कोण कहते हैं, यानी ऑब्ट्यूस एंगल। ये कम वाले को न्यून कोण कहते हैं, एक्यूट एंगल कहते हैं। जो 180 डिग्री के बराबर हो उसको रैखिक, अ, मतलब, अ, सरल रेखीय कोण कहते हैं, स्ट्रेट एंगल कहते हैं। तो, अ, रिफ्लेक्स एंगल किसको कहते हैं? रिफ्लेक्स एंगल होता है जिसका मान तीन सौ, अ, एक सौ अस्सी से ज्यादा और 360 से कम हो, तो इसको, अ, इसका सही आंसर है C, more than, uh, one six, one eighty degree but less than three sixty degree. तो इसका आंसर सी है। नेक्स्ट सवाल, नेक्स्ट सवाल दिया है, त्रिभुज के भुजाओं का अनुपात दो अनुपात का अनुपात तीन है तो परिमाप चौबीस है। तो सबसे बड़ी भुजा ज्ञात कीजिए तो पहले इसमें सबको मान लीजिए टू एक्स है, फिर एक्स है, सबको एक्स से गुना कर दीजिए, तीन एक्स। तो ये बराबर में ये परिमाप हो गया, तीनों भुजाओं का जोड़ ये दिया हुआ चौबीस तो दो एक तीन तीन छः एक्स छः एक्स बराबर में चौबीस तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा, एक्स बराबर में चार हो जाएगा। आपको तीन एक्स निकालना है तो चार तिया बारह सेंटीमीटर। सेंटीमीटर में दिया हो तो बारह सेंटीमीटर इसका आंसर सही है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। कह रहा है एक परिमेय और अपरिमेय संख्याओं का गुणनफल। अब अपरिमेय संख्या रूट पाँच है मान लीजिए, और इसको परिमेय संख्या से गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा टू रूट फाइव, ये भी एक अपरिमेय संख्या ही होगा। तो सदैव एक अपर अपरिमेय संख्या ही होता है, एक परिमेय और एक अपरिमेय का गुणनफल सदैव एक अपरिमेय संख्या होता है, ऑलवेज इरेशनल नंबर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। दो पूरक यानी कंप्लीमेंट्री, एक आता है कंप्लीमेंट्री, कंप्लीमेंट्री होता है और एक होता है सप्लीमेंट्री। तो देखिए पहले सी आता है आ, हिंदी में पूरक और संपूरक। तो देखिए पहले पी आएगा या सी आएगा, मतलब सी आएगा या एस आएगा। एक का जोड़ होता है नब्बे डिग्री, दो कोणों का योग नब्बे डिग्री हो तो पूरा कोण और दो कोणों का योग संपूरक हो यानी 180 होता है, दो कोणों का योग तो संपूरक कहलाता है। यानी एस बाद में आता है तो 180 बाद में है, ठीक है, और 90 इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं पूरक और संपूरक में। तो देखिए पूरक में आ, कम अंक है तो 90 डिग्री और संपूरक में ज्यादा अंक है तो 180 डिग्री का ये होगा, ज्यादा है। तो दो कोणों का योग कह मतलब अनुपात दिया हुआ है दस अनुपात आठ, तो ten x plus eight x बराबर में हो जाएगा नाइन्टी, तो एटीन एक्स बराबर में हो जाएगा नाइन्टी, तो एक्स बराबर में हो जाएगा अठारह पंचे नब्बे पाँच डिग्री, तो दस पच्चे पचास और आठ पंचे चालीस, पचास और चालीस का ये हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन सी अपरिमेय संख्या है, which of the following is rational number. तो देखिए यहाँ पे दिया हुआ है चार बटे नौ, चार अनुपात ये कट करके जो मतलब रूट से निकल जाएगा ये बाहर, क्योंकि ये चार का वर्गमूल यानी स्क्वायर रूट टू होता है, टू बाई थ्री हो जाएगा, तो ये रैशनल नंबर है तो ये नहीं होगा। रूट तीन से रूट मतलब यहाँ पे हम ऐसे लिख सकते हैं रूट बारह को बारह बटे तीन रूट के अंदर में, तो ये चार हो जाएगा, जो जिसका वर्गमूल दो हो जाएगा, तो ये भी नहीं है। देखने में तो ये भी लग रहा है रूट पाँच एक अपरिमेय संख्या रूट एट्टी वन का भी वर्गमूल नाइन हो जाता है, तो ये भी नहीं है, ये भी नहीं है, रूट पाँच इसका सही आंसर है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें पूछा जा रहा है निम्नलिखित में से कौन सी त्रिभुजों की सर्वांग समता की कसौटी नहीं है। तो सर्वांग समता की कसौटी होता है एस एस एस, भुजा भुजा भुजा, जो कि दिया, और दो भुजा बीच का कोण, और दो कोण और बीच की भुजा, या आर एच एस। तो यहाँ पे देखिए एस ए एस तो है, दो भुजा एक बीच का कोण, ए एस ए भी है, दो एंगल बीच के, एस एस एस, ये एस एस ए नहीं है, ये, ये गलत है, तो सी इसका गलत आंसर है, मतलब सी इसका आंसर है। कसौटी, वो सर्वांग समता की कसौटी पे एस एस ए जो है वो नहीं आ पा रहा है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, यहाँ पे दिया हुआ है जो कि दो भुजा है अठारह सेंटीमीटर और दस सेंटीमीटर, और परिमाप दिया हुआ है बयालीस। तो तीसरी भुजा निकाल लीजिए पहले, तीसरी भुजा निकालेंगे, बयालीस में से अट्ठाईस चला गया तो कितना बचाएगा, बयालीस में से अट्ठाईस गया तो चौदह तिया बयालीस यानी चौदह सेंटीमीटर हो गया इसका परिमाप, मतलब तीसरी भुजा। अब क्षेत्रफल निकालिए हीरोन सूत्र से, क्या होता है, under root S into S minus A S minus B S minus C. तो ये 21 परिमाप है तो एस का वैल्यू हो जाएगा इसका आधा यानी 21, सॉरी बयालीस परिमाप है तो बया, आ, इसका आधा हो जाएगा 21 एस। तो 21 और 21 में से तीनों भुजा बारी बारी से घटाइए, 18 गया, 21 में से 10 गया और 21 में से 14 गया। तो जिसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आपको 21, तो 21 को हम सात गुने तीन लिख सकते हैं और ये हो जाएगा अठारह तीन इक्कीस, तो ये इसमें से घटाएंगे तो 11 बचेगा, ये बचेगा सात। अब देखिए किस किस का जोड़ा है, ये जोड़ा बन रहा है सात का जोड़ा तो बाहर निकालिए, इसका भी जोड़ा बन रहा है तो ये भी बाहर निकल जाएगा, इसका भी जोड़ा नहीं है तो ये अंदर ही रहेगा। तो सात या इक्कीस रूट ग्यारह सेंटीमीटर स्क्वायर, तो इसका सही आंसर बी है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अब यहाँ पे सवाल दिया हुआ है त्रिभुजों ए बी सी और पी क्यू आर है, तो देखिए दो हम त्रिभुज बनाते हैं ए बी सी और इधर बनाते हैं P Q R, P Q R. अब कह रहा है ए बी बराबर में ए सी, यानी ये बराबर में ये, तो आ, और सी बराबर में पी। तो देखिए जब दो भुजा बराबर है तो इसके सामने का कोण भी बराबर होता है, यानी ये बराबर में ये हो जाएगा, बराबर भुजा के सम्मुख कोण बराबर होते हैं। अब यहाँ पे कह रहा है सी बराबर में पी, तो सी बराबर में पी तो यानी एंगल सी है इसके बराबर में, ठीक है, और एंगल बी बराबर में एंगल क्यू, यानी ये बराबर में ये दिया हुआ है। तो दो कोण बराबर है तो इसके सामने वाली भुजा यानी ये भुजा और ये भुजा बराबर होंगे, पी पी आर और क्यू आर बराबर हो जाएंगे। तो अब देखिए ये दोनों बराबर हो गया, ये भी बराबर में है, लेकिन भुजा का कंपैरिजन नहीं किया गया किसी में भी। यदि एक भुजा दिया होता है इसके साथ बराबर है, ये आपस में बराबर में, ए बी बराबर में ए सी है इसमें, और इसमें हो जाएगा पी आर बराबर में क्यू आर, इतना ही इससे निकल आ रहा है। तो इसका मतलब क्या है, ये समद्विबाहु है, आ, लेकिन सर्वांगसम की बात इसमें नहीं किया गया है। तो इसका सही आंसर है isosceles, isosceles but not congruent, ये एक पहला आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसमें दिया हुआ है जीरो पॉइंट थ्री फाइव का पी क्यू रूप, पी बाई क्यू रूप यानी जीरो पॉइंट थ्री फाइव है और इसके ऊपर बार लगा हुआ है। तो इसका मतलब देखिए इसमें आ, क्या होता है, थ्री फाइव लिख लें, दोनों पे लगा हुआ है तो उतनी बार नौ लिखेंगे, दशमलव के बाद दोनों अंक है, तो यानी इसका सही answer A thirty five by ninety nine. ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है, इसमें कह रहा आंकड़ों का परिसर ज्ञात कीजिए। तो परिसर में आ, सबसे छोटा आ, मतलब जिसको कहते हैं ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट और लोएस्ट, यानी मैक्सिमम और मिनिमम का डिफरेंस होता है। तो मैक्सिमम देखें, मैक्सिमम क्या है, मैक्सिमम यहाँ पे क्या दिख रहा है आपको, सबसे eighty one, eighty one, ninety one, ninety one and maximum. और मिनिमम, मिनिमम क्या है, मिनिमम आप सबसे छोटा देखिए यहाँ पे आठ दिख रहा, छः, छः से भी छोटा दिख रहा है आपको, नहीं, तो मिनिमम छः है। तो डिफरेंस क्या होगा, नाइन्टी ए, वन माइनस सिक्स यदि हम सब्सट्रैक्ट करते हैं तो ये आता है 85, यानी इसका सही आंसर 85 आया। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, कह रहा है एक रेखा का समीकरण जो y अक्ष से ऊपर, यानी ये एक्स अक्ष से ऊपर, तो ये एक्स अक्ष है, ये एक्स अक्ष है, इससे ऊपर यानी इधर है जिस पे वैल्यू पाँच है, इससे पाँच की दूरी है, तो यहाँ पे y बराबर में पाँच आ जाएगा। Y बराबर पाँच को यदि इक्वेशन के रूप में रखते हैं तो y minus five equal to zero, जो समीकरण आपको दिया जा रहा है समीकरण नंबर सी है, y minus five equal to zero. Next सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल कह रहा है y x बराबर में तीन और y equal to minus two, इस समीकरण का एक हल है। तो x और y का वैल्यू रखे, एल एच एस बराबर आर एच एस करे तो हो जाएगा x, तो k और x के बदले रखे तीन, माइनस तीन और गुने माइनस दो बराबर में बारह होनी चाहिए, तो ये हो जाएगा थ्री के और ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस छः, तीन दूनी छः is equal to जो है आपका हो जाएगा बारह। तो ये इधर आके घट जाएगा तो थ्री के is equal to हो जाएगा बारह में से छः गया यानी छः, ठीक है। वो तो के की वैल्यू क्या हो जाएगी, छः बटे तीन, जिसको कट करके दो होगा आंसर। तो बी is equal to मतलब के is equal to to, जो आंसर बी में दिया हुआ। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है बारंबारता बंटन के वर्ग चिन्ह दिए गए हैं, ये वर्ग चिन्ह दिया हुआ है, तो संगत वर्ग कह रहा पता करने के लिए, तो संगत वर्ग ये ठीक बीच में आना चाहिए। किसका देखिए, किसमें दोनों को जोड़ने पे तीस आ रहा है, मिनिमम और मैक्सिमम को जोड़ने पे तीस आ रहा है, तो देखिए इसको जोड़ेंगे तो तीस आ रहा है और इसको जोड़ेंगे तो चालीस आ रहा है, तो ये नहीं है, इसको जोड़ेंगे तो ये भी नहीं है, तो ये सही आंसर आपका इधर है, जिसको दोनों को जोड़ने पे और ठीक बीच में यानी इसका होता है वर्ग चिन्ह जो होता है या संगत वर्ग चिन्ह जो होता है, इस दोनों का जोड़ लोअर लिमिट और अपर लिमिट, तो दोनों को जोड़ेंगे लोअर प्लस अपर अपॉन में टू ये होता है। तो देखिए दोनों का जोड़ बटे दो पंद्रह आना चाहिए, तो ये ए इसका सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला सवाल दिया है जो कि त्रिभुज ए बी सी में, तो हमने ये त्रिभुज बना दिया, B C is equal to A B दिया हुआ है, यानी बी सी ये और ये दिया हुआ है। तो इसका मतलब जब ये दो भुजा दिए हुए तो दोनों कोण भी बराबर होंगे, इसके साम, सामने भुजा मतलब समान भुजा के संगत कोण बराबर होते हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं। और यहाँ पे दिया हुआ है बी कोण का मान 80 डिग्री, तो ये x मान लेते हैं, ये x मान लेते तो टू एक्स प्लस अस्सी is equal to two x plus अस्सी is equal to हो जाएगा एक सौ अस्सी। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग एक सौ अस्सी होता है, तो टू एक्स बराबर में क्या हो जाएगा, एक सौ अस्सी में से अस्सी गया, तो यानी x बराबर में हो जाएगा एक सौ अस्सी में से अस्सी गया तो यानी सौ बटे दो, तो इसका वैल्यू हो जाएगा पचास डिग्री। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। जब दो समांतर रेखाओं को एक तिर्यक रेखा आ, के तरफ बने आंतरिक कोण बराबर होते हैं, तो देखिए ये दो समांतर कोण हैं, ठीक है, समांतर रेखा है, एक तिर्यक रे तिर्यक छेदी रेखा है, ये कह रहा है एक ही तरफ के बने आंतरिक कोण, यानी ये कोण और ये कोण, दोनों का योग क्या होता है, 180 होता है। तो दोनों का योग 180 किसके बराबर है, संपूरक के बराबर है, यानी दोनों का जोड़ यहाँ पे सप्लीमेंट्री एंगल होगा। ठीक है, इंग्लिश में सप्लीमेंट्री कहते हैं इसको, सप्लीमेंट्री एंगल। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला अगला सवाल है two x plus five y equal to six का आलेख x बिंदु को x अक्ष को बिंदु कहाँ पे काटेगा, तो x अक्ष पे काटता है। जब x अक्ष पे काटेगा तो y is equal to zero होगा। ठीक है, तो y is equal to zero यानी जीरो रखेंगे तो क्या हो जाएगा, टू एक्स प्लस ये जीरो is equal to छः, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगा छः बटे दो, यानी कट करके तीन आ गया, तो तीन जीरो इसका सही आंसर है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है A B C F D E के बराबर में है, तो ए बी is equal to पाँच, कोण बी is equal to चालीस डिग्री, कोण ए बराबर में, कोण ए बराबर में अस्सी डिग्री, तो इनमें से कौन सा सत्य है? तो देखिए A B is equal to पाँच है तो इसके बराबर ए बी के साथ एफ डी आई यानी डी एफ लिख सकते हैं या एफ डी लिख सकते हैं, वो पाँच सेंटीमीटर है। तो यानी जैसे यहाँ पे लिखा है वैसे इसमें भी होनी चाहिए उसी ऑर्डर में। तो यहाँ ए बी है तो यहाँ पे एफ डी आई, तो डी एफ, तो यानी ये दोनों इसमें है, ठीक है। अब कह रहा है बी पे 40 डिग्री है, तो देखिए और कोण ए पे 80 डिग्री है, तो ए ए के मतलब ए जो जहाँ पे है वहाँ पे एफ है, तो एफ की वैल्यू 40 होनी चाहिए। तीसरा यहाँ पे कौन दिया हो, तो जहाँ जहाँ बी है, यानी यहाँ पे बी है तो यहाँ पे डी है, तो ये इसका यूज नहीं करना है। ए जहाँ पे है ए के बराबर एफ हो जाएगा, तो यानी सी बराबर ई, तीनों कोणों का योग 180 होता है, तो 120, तो तीसरा कोण 60 डिग्री का होगा, तो ये कोण ई बराबर में 60 डिग्री, तो यानी आपका सही आंसर है बी। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसमें पूछा जा रहा है वर्ग चिन्ह इसका क्या होगा, तो इस दोनों को जोड़ ले 130 और 180, 150 को, और बटे में दो कर दे तो कितना हो जाएगा, 280 का आधा 140। नेक्स्ट सवाल है, इसमें कह रहा है इसका हल x minus two y is equal to four है, तो देखिए कौन सा रखने पे इसका मान सही आ जाएगा, तो x का मान चार रखते हैं, ये जीरो और टू रखते हैं तो देखिए जीरो और दो दूनी चार, लेकिन माइनस चार हो जाएगा तो ये नहीं आएगा। चार जीरो रखने पे ये जीरो हो जाता है, तो x is equal to चार, यानी ये सही आंसर है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसमें कह रहा है दी गई आकृति में एकांतर योग अंतः कोण को दर्शाता है। एकांतर अंतः कोण यानी एक इस साइड का तीन, मतलब एकांतर अंतः कोण जो होता है एक इस साइड का और एक इस साइड का, तो तीन इज तीन और छह, तो यानी ये है। ठीक है, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अब हम खंड बी की तरफ चलते हैं, जिसमें आ, कुल बीस प्रश्न आएंगे और आपको सोलह करने हैं। अब यहाँ पे दिया हुआ है ये और ये दोनों संपूरक हैं, यानी सप्लीमेंट्री है, तो दोनों का योग हमने बताया सप्लीमेंट्री में दोनों का योग 180 होता है, तो 30 प्लस एक्स प्लस 40 डिग्री is equal to one eighty. तो तीस और चालीस सत्तर हो गया, तो x बराबर में एक सौ अस्सी में से सत्तर घटा लें तो कितना हो जाएगा, एक सौ दस डिग्री। डिग्री छूट गया है तो एक सौ दस डिग्री। ठीक है, अब नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल दिया हुआ है इसमें angle A minus B is equal to forty two degree. तो अब बी की वैल्यू कह रहा है, तो बी के टर्म में आप सबको लिख लिए तो एंगल ए बराबर हो जाएगा forty two degree plus B, angle B, और इसी तरह एंगल सी हो जाएगा, इसमें यदि करते हैं तो यहाँ पे एंगल सी हो जाएगा, इस दूसरे इक्वेशन से एंगल सी बराबर में हो जाएगा, एंगल सी इजकल टू लिख सकते हैं, ये इधर आके घट जाएगा तो angle B minus twenty one degree. ठीक है, अब तीनों कोणों का योग क्या होता है, angle A plus angle B plus angle C is equal to one eighty degree होता है। तो एक के बदले तो हम लिख सकते हैं forty two plus angle B, और एंगल बी के बदले एंगल बी है ही, और एंगल सी के बदले हम लिख सकते हैं angle B minus twenty one degree is equal to one eighty. तो ये देखिए, ये हो जाएगा बी प्लस बी और प्लस बी, थ्री बी, यहाँ पे हो जाएगा थ्री बी, और ट्वेंटी वन में से ये फोर्टी टू में से ट्वेंटी वन गया तो ये हो जाएगा प्लस ट्वेंटी वन, तो इधर आकर के घट जाएगा one eighty minus twenty one घट जाएगा, तो ये एंगल बी का मान हो जाएगा, इसमें से वन एट्टी में से ट्वेंटी वन सब्सट्रैक्ट किए तो हो जाएगा वन फाइव नाइन अपॉन में थ्री, इसको करेंगे तो पाँच तिया पंद्रह और तीन तिया नौ, तिरपन डिग्री आ जाएगा इसका वैल्यू। तो देखिए तिरपन डिग्री कहाँ पे है, ये इसका मान फिफ्टी थ्री डिग्री है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट सवाल दिया है जो कि इसको मल्टीप्लाई करने पे क्या आएगा, तो नंबर को नंबर से करें, अठारह तिया चौवन हो जाएगा। ठीक है, ए चार बार है यहाँ पे और तीन बार यहाँ पे, तो ए का पावर सात हो जाएगा। बी पाँच बार यहाँ पे और तीन बार यहाँ पे, तो बी का पावर आठ हो जाएगा। तो ये चौवन, ए का पावर सेवन, बी का पावर एट, यानी इसका सही आंसर ये रहा।
नेक्स्ट सवाल आपको दिया हुआ है, एक बं बारंबारता बंटन में एक वर्ग का मध्य मान, यानी यहाँ पे मध्य मान या मिड वैल्यू या क्लास मार्क भी दे सकता है। तो ये कहता है दस है, तो ठीक बीच में दस आ गया और चौड़ाई छः है तो तीन इधर और तीन इधर होनी चाहिए, तो दस में तीन इधर हो गया तो ये हो गया सात और ये तेरह, तो ये हो गया क्योंकि दोनों के बीच मध्यमान दस है। तो कह रहा है जो कि उसकी निम्न सीमा क्या है, लोअर लिमिट, लोअर लिमिट सेवन है इसका सही आंसर। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दिया है एक समद्विबाहु त्रिभुज है, यदि शीर्ष कोण आधार कोणों के योग का दुगुना है, यानी शीर्ष कोण जो है ये वाला कोण इस कोणों के योग के दुगुना है, तो ये x है तो ये भी x है, दोनों का जोड़ कितना हो जाएगा टू एक्स, टू एक्स का डबल यानी यहाँ पे फोर एक्स हो जाएगा। तो अब जोड़े तो ये हो जाएगा four x, four x plus x plus x, तो इजकल टू वन एट्टी होगा। तो तो इसमें ये हो जाएगा, इसको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा सिक्स एक्स बराबर में वन एट्टी, तो x की वैल्यू हो जाएगी आपके पास वन एट्टी अपॉन में थ्री यानी थर्टी डिग्री। अब कह रहा है जो कि मेजर द मतलब दो त्रिभुज का शीर्ष कोण ज्ञात कीजिए, यानी फोर एक्स, फोर एक्स ज्ञात करना है तो फोर तीस को चार से करेंगे तो एक सौ बीस डिग्री, तो इसका सही आंसर है बी। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है इसका मान कह रहा है पता करने के लिए, तो देखिए यहाँ पे चार है, फिर थर्ड रूट है, टू का पावर थ्री है, तो पहले इस रूट को हटाएं तो देखिए क्या हो जाएगा फोर और टू का power three into one by three, तो इसको करेंगे तो ये हो जाएगा टू, और ये है फिर ऐसे हो जाएगा टू का पावर वन और नीचे इधर है फोर, तो बराबर में टू का पावर वन बाय फोर, जिसका सही आंसर ये सी है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल है, इसमें कह रहा है एक्स का मान ज्ञात कीजिए। तो देखिए ये 123, ये ट्रांसवर्सल, ये क्या है पैरेलल लाइन से समांतर रेखा, और ये ट्रांसवर्सल लाइन है, तो ये इसका योग और इसका योग बराबर होगा, ये एकांतर युग्म है। तो ये आप पचास प्लस एक्स बराबर में 123 होना चाहिए, तो x की वैल्यू 123 में से 50 घटाएंगे तो ये 73 आएगा इसका सही आंसर।
नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल दिया है, यदि x और y दोनों समीकरण के घनात्मक हल है, धनात्मक हल है, तो यानी पॉजिटिव सॉल्यूशन है, तो पॉजिटिव सॉल्यूशन किसमें होता है आप जानते हैं, जो कि दोनों प्लस इसमें होता है, यह फर्स्ट क्वाड्रेंट कहलाता है, तो ये इसका सही आंसर फर्स्ट क्वाड्रेंट है, पहला चतुर्थांश। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो दिया हुआ है, आ, कह रहा है जो कि इसका मान ज्ञात कीजिए, तो एक को पहले हर का परिमेयीकरण करके देखते हैं कैसा होता है। One by one plus root two को करते हैं परिमेयीकरण, तो जब हम इसको परिमेयीकरण करेंगे तो वन माइनस रूट टू चाहिए और वन माइनस रूट टू, तो सॉल्व करेंगे तो ये तो ये हो जाएगा वन माइनस रूट टू और नीचे में हो जाएगा वन का स्क्वायर वन माइनस टू, तो यानी माइनस वन, तो माइनस वन हो जाएगा, तो यानी और ऊपर में वन माइनस रूट टू होगा। तो इसको सही से करने पे माइनस से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो ये हो जाएगा रूट टू माइनस वन। तो यानी ध्यान से देखने पे तो ये क्या हो जाएगा root root two minus one और इसी तरह इसका हो जाएगा plus root three minus root two, फिर प्लस इसी तरह से होते होते आएगा लास्ट में ये रूट नाइन, मतलब बड़ी संख्या में से छोटी संख्या ये इधर वाले में से इसको घटा रहे हैं तो root nine minus root eight आएगा, तो ये कटता जाएगा, रूट टू से रूट टू कटता जाएगा, तो इसका मतलब इधर हो जाएगा नाइन का स्क्वायर, यानी जब स्क्वायर रूट करेंगे तो थ्री ये प्लस में आएगा और ये माइनस में, तो तीन में से एक गया तो यानी दो इसका सही आंसर है। ठीक है, नहीं समझ में आए तो एक बार देखिए, हमने इसको इस वन बाई यहाँ पे दिया हुआ है वन प्लस रूट टू, तो वन प्लस रूट टू दिया हुआ है, तो इसको यदि हम कंजुगेट से करते हैं गुना तो वन प्लस रूट टू और इधर करेंगे तो ये हो जाएगा one minus root two upon में वन माइनस रूट टू, तो इसको सॉल्व करने पे इधर तो आएगा वन माइनस रूट टू और नीचे आ जाएगा आपका root two one minus root two का स्क्वायर टू, तो यानी माइनस वन बचेगा। तो इसको सॉल्व करने में माइनस वन से गुणा करेंगे तो ये वाला पहले आ जाएगा रूट टू माइनस वन। तो इसी प्रकार सबका होगा, तो सबका होगा तो सबके साथ हम करेंगे। देखिए ये हो जाएगा root two minus one plus root three minus root two plus root four minus root तीन plus root five minus root six, root five minus root four, फिर root six minus root five, root seven plus root seven minus root eight plus root eight minus root nine, seven में से सिक्स जाएगा। और फिर यहाँ पे हम लिखेंगे एट माइनस सेवन और root nine minus root eight, तो ये कटता जाएगा, ये कटता जाएगा, इधर वाला कटता जाएगा, सारे कटते जाएंगे, इधर से बचेगा ये माइनस वन और ये रूट नाइन, तो रूट नाइन की वैल्यू होता है तीन और इधर एक तीन में से एक गया यानी दो आंसर। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है एंगल बी, एंगल ए और एंगल सी का माप है। Angle B A dash C dash is, तो एंगल बी ए डैश यानी ये कोण कह रहा है जो कि बराबर होगा, तो ये देखिए ये और ये बराबर होगा, तो लिखे three x is equal to two x plus twenty, तो आ, क्या हो जाएगा, इधर आ जाएगा तो थ्री एक्स में से टू एक्स गया तो ये हो जाएगा एक्स बराबर में ट्वेंटी। अब किसी एक्स किसी में भी रखिए तो बीस या साठ, या इसमें भी रखेंगे तो दो बीस दूनी चालीस, बीस साठ, तो बी की वैल्यू सिक्सटी हो जाएगा। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसमें कह रहा है एक्स का मान ज्ञात करने के लिए, तो देखिए ये तीनों कोणों का योग 360 डिग्री होगा, पूर्ण कंप्लीट एंगल, तो ये हो जाएगा 120 degree plus x plus x plus दस is equal to हो जाएगा 360, तो ये एक हो जाएगा 130। अब टू एक्स प्लस एक सौ तीस, टू एक्स बराबर में हो जाएगा 360 में से 130 गया, जिसको सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा 230, तो x का मान इसका हाफ हो जाएगा यानी 115 डिग्री। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला सवाल है जो कि ये ये नंबर दिया हुआ है जो कि ये ऑब्जर्वेशन है, ये ऑब्जर्वेशन है, तो कह रहा है जो कि इस क्लास के बीच में कौन सा आएगा, तो इसमें 20 से लेके 30 नहीं, तीस से कम तक। तो बीस से तीस के बीच में कौन कौन सा आता है? एक ये आता है, एक ये भी आता है, बीस इंक्लूड होगा, और एक ये भी आता है, तीन हो गया, और तीस नहीं आएगा, और ये चार है। ठीक है, तो इसका सही आंसर फोर है, सही आंसर इसका फोर है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं, जो कि यहाँ पे इस तरह के भी सवाल आते हैं जो बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं। तो यहाँ पे देखिए ए और बी के पोजीशन पे ज्ञात करना है पहले क्या है। तो पहले रूट तीन माइनस वन है और रूट तीन प्लस वन है, तो नीचे हमें रेशनलाइज करना, हर का परिमेयी करना है, तो इसका कंपो कंजुगेट से गुणा करेंगे तो ये है conjugate A minus A plus B है तो ए माइनस बी होना चाहिए, तो रूट तीन माइनस वन, तो ये क्या हो जाएगा इसका स्क्वायर रूट तीन माइनस वन का स्क्वायर और नीचे हो जाएगा तीन का स्क्वायर रूट तीन का स्क्वायर तीन और में से एक गया। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये रूट तीन का स्क्वायर क्या होता है तीन और माइनस टू रूट तीन टू ए बी और प्लस वन और अपॉन में टू। तो अभी और सॉल्व करें तो ये हो जाएगा तीन और एक चार, चार plus two root three upon में टू, तो दोनों से यहाँ पे माइनस में, तो ये हो जाएगा फोर बाई टू, तो यानी फोर बाई टू और minus two by two root three, तो यानी हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री। तो सही आंसर ये आ गया। तो आ, हमें चाहिए A plus A minus B root three के पोजीशन पे, A minus B root three के पोजीशन पे, तो ए के पोजीशन पे तो आ गया वन, ए बराबर में वन, ए बराबर में वन और बी बराबर में आ जाएगा, यहाँ भी माइनस है यहाँ भी माइनस है, तो बी रूट थ्री भी है रूट थ्री भी है, तो सॉरी ए बराबर में टू आ जाएगा, ए बराबर में टू आ जाएगा, यहाँ पे दिया हुआ है ए बराबर में टू और बी इजकल टू हो जाएगा वन, तो दोनों का जोड़ कह रहा है ए प्लस बी यानी दो और एक तीन, तो सही आंसर इसका ये है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं।
नेक्स्ट कह रहा है एक रैखिक समीकरण के हल ये दिए हुए हैं तो उसका समीकरण होगा। तो ध्यान से देखने पे क्या देख रहा है, x plus y equal to zero, x plus y equal to zero, इस दोनों को जोड़ेंगे तो जीरो आना चाहिए, तो इसका सही आंसर बी है। एक कह रहा है सतत बारंबारता बंटन में एक वर्ग का वर्ग चिन्ह पंद्रह है और निम्न सीमा तेरह है, तो दोनों के बीच में पंद्रह आ गया और इधर तेरह है, तो इधर वाला क्या होगा उच्च सीमा, तो तेरह से कितना ज़्यादा ये पंद्रह है, प्लस टू, तो इसमें प्लस टू कीजिए तो पंद्रह दो सत्रह आ गया इसका सही आंसर। नेक्स्ट देखते हैं, एक अध्यापिका अपने इस वर्ष के रिजल्ट को पिछले वर्ष के रिजल्ट की तुलना करना चाहती है। उसने कक्षा के प्रत्येक विद्यार्थी से अंक पूछे, पिछहत्तर प्रतिशत से ऊपर प्राप्तांक की संख्या लिख ली, जिसके वर्ष पिछले वर्ष पिछहत्तर से अधिक अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों के लिए उसने एक परिणाम रजिस्टर खोलकर संख्या लिख ली। उसके द्वारा विद्यार्थियों से एकत्र किए गए आंकड़े और रजिस्टर से लिखे गए आंकड़े क्रमशः देखिए बच्चों से एक तो बच्चों से पूछ करके अपने रिजल्ट की तुलना करना चाहती है। To compare this result with last year result, last year result, teachers went to class and collected this year numbers of distinction for for last, मतलब इस साल जो बच्चों ने नंबर लाए हैं डिस्टिंक्शन वाले, तो उस पिछहत्तर परसेंट को हम कहते हैं डिस्टिंक्शन वाले नंबर, तो वो जिसने लाया है और पिछले साल का कंपेयर कर रहा है, तो इस साल इस साल उस मतलब अध्यापिका जो टीचर है वो क्या कर रही है, बच्चों से डाटा कलेक्ट कर रही है, खुद कर रही है, तो वो कहलाता है जो जिस डाटा को हम खुद कलेक्ट करते हैं, पूछते हैं, तो ये होता है प्राइमरी डाटा। और जो डाटा किसी रजिस्टर से या किसी कहीं से पहले से प्राप्त आंकड़ों से लिया जाता है तो उसको कहते हैं गौण आंकड़ा। यानी ये हो गया इसका सही आंसर प्राइमरी मतलब प्राथमिक आंकड़ा, जो मैडम इस बार के रजिस्टर मतलब इस बार का कंपेयर करे बच्चों से पूछ रही है, ये अंक पूछ रही है, और पिछले वर्ष का रजिस्टर उनको आ, पिछले साल का रिजल्ट रजिस्टर से उनको लेना है, तो वो हो गया सेकेंडरी डाटा। तो primary data and secondary data ये हो गया इसका सही आंसर। नेक्स्ट सवाल है x बराबर में y, तो x बराबर में y यदि हम रखते हैं तो ये सीधे ऐसे जाएगा, तो यानी क्या होगा, ये परपेंडिकुलर टू एक्स एक्सिस भी नहीं होगा, पैरेलल टू एक्सिस ये नहीं, ये भी नहीं होगा, ये पासिंग थ्रू ओरिजिन, मूल बिंदु से गुजरता हुआ दिखेगा, ये ओरिजिन से यानी बीच से ठीक बीचों बीच जाता हुआ दिखेगा। तो इसका सही आंसर डी है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट सवाल दिया है, दिए गए ग्राफ समीकरण को दर्शाता है, the given graph of represent the equation is. तो यहाँ पे देखिए ये जो सवाल है, x का मान टू टू मतलब पॉइंट है टू टू और टू टू और दूसरा है माइनस टू और माइनस वन। तो इसमें रख करके देखिए बारी बारी से किसको पुट कर के ये हो रहा है। तो देखिए x बराबर में दो रखिए और y बराबर में दो रखिए, तो तीन दूनी छः और और दो सात दूनी चौदह, तो ये तो होगा ही नहीं, माइनस में है। ये दो और में से चार गया तो ये भी नहीं है। ये देखिए आठ, कुछ ऐसे भी हल होते हैं जो कि वैल्यू पुट करके प्राप्त करना होता है, तो दो रखे तो आठ दूनी सोलह में से छः दूनी बारह गया, तो सोलह में से बारह गया तो चार, यानी ये एक तो हो रहा है, दूसरा भी रखने पे क्या हो रहा है, आठ दूनी सोलह माइनस सोलह और ये माइनस एक वन है, तो माइन वाई की वैल्यू माइनस वन है, तो ये हो जाएगा माइनस एट, और इसकी वैल्यू रखेंगे तो सिक्स टू जा ट्वेल्व, यानी माइनस माइनस प्लस ट्वेल्व, तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये फोर आ रहा है, तो यानी ये दोनों को सेटिस्फाई कर रहा है, तो इसका सही आंसर सी है। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। यहाँ पे कह रहा है जो कि x बराबर में ये दिया हुआ है, x बराबर में आपको ये दिया हुआ है, तो वन बाई एक्स यदि निकाल लेते तो कैसा होता है, पहले वन बाई एक्स निकाल ले क्या होता है, तो one by root five plus two हो जाएगा, और नीचे रूट होता नहीं है तो इसके कंजुगेट से मल्टीप्लाई करना होगा, तो root five minus two upon में रूट फाइव माइनस टू, तो जिसको सॉल्व करेंगे तो ऊपर तो रूट फाइव माइनस टू हो जाएगा और नीचे हो जाएगा पाँच का दो का पाँच का रूट पाँच का स्क्वायर पाँच और दो का स्क्वायर चार, यानी एक, तो यानी ये आ गया इसका।
तो अब देखिए x minus one by x, तो x का वैल्यू तो है आपके पास रूट फाइव प्लस टू और माइनस वन बाई एक्स जो जिसकी वैल्यू आया है रूट फाइव माइनस टू, तो रूट फाइव माइनस टू, तो रूट फाइव माइनस टू यहाँ पे ब्रैकेट लगा दीजिए, तो ये हो जाएगा रूट फाइव प्लस टू और ये माइनस रूट फाइव और प्लस टू, तो ये ये कट गया टू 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 फोर, इसका सही आंसर बी। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। इसमें कह रहा है ये ए और बी की वैल्यू ज्ञात कीजिए, ए प्लस बी, यहाँ पे ऐसे चिन्ह दिया हो यानी 90 डिग्री हो गया, तो ये तीनों मिलकर के 180 होता है, तो ninety plus A plus B is equal to one eighty, तो A plus B is equal to क्या हो जाएगा, 180 में से 90 गया तो ये हो जाएगा 90, तो इसका सही आंसर सी। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अब हम आ गए हैं लास्ट सेक्शन सी, इसमें कुल टेन प्रश्न होंगे, दस प्रश्न होंगे, जिसमें से आपको कोई आठ का हल करना है। अब केस स्टडी टाइप सवाल है, कुछ सिचुएशन दिए होते हैं। अब जैसे पहला दिया हुआ, एक सोसाइटी में निम्न निवासियों द्वारा बच्चों के लिए एक पार्क और एक पार्किंग क्षेत्र बनाने का निर्णय लिया गया। ये ए बी सी पार्क है और डी ई एफ जी एक पार्किंग एरिया है। अब उस पे आधारित प्रश्न है, देखिए ए बी सी पार्क है, D E F G parking scale है। तो ए का निर्देशांक कह रहा है कोऑर्डिनेट ऑफ ए, तो ए का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, ये एक्स की दूरी मतलब यहाँ डिस्टेंस क्या, पहले एक्स का वैल्यू वन और वाई की वैल्यू यानी ये दो, तो एक और दो, तो ए का पोजीशन हो गया एक दो। अब कह रहा है डी के निर्देशांक लिखिए, कोऑर्डिनेट ऑफ डी, तो कोऑर्डिनेट ऑफ डी क्या हो जाएगा, एक्स, एक्स की वैल्यू तो पाँच, वाई की वैल्यू जीरो, एक्स एक्सिस पे वाई की वैल्यू जीरो होता है तो फाइव जीरो, तो जिसका सही आंसर सी है। अब कह रहा है एफ के निर्देशांक लिखिए, एफ कहाँ पे है, एफ ये रहा, तो एक्स एक्स एक्सिस से डिस्टेंस कितना है एट, पहले एट और वाई की थ्री, तो एट और थ्री, तो इसका वैल्यू आ जाएगा अब ऑप्शन बी। अब पार्क का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, एरिया ऑफ पार्क, तो देखिए ये इसके पार्क जो है क्या है, कौन सा पार्क है देखिए, एबीसी पार्क है। तो एबीसी पार्क है तो इसका एरिया पहले इसका डिस्टेंस कितना है, तो देखिए दो में चार में से दो गया तो यानी दो हो जाएगा ऊंचाई। और ये कितना है, ये भी दो है, और दो दूनी चार का क्या होता है, एक बट्टे दो आधार गुने ऊंचाई, तो बेस इंटू हाइट, तो one by two into two into two, तो ये हो जाएगा टू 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 वर्ग यूनिट, स्क्वायर यूनिट। तो ये हो गया इसका ये। अब पार्किंग क्षेत्र का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, पार्किंग का क्षेत्रफल ज्ञात करना है। पार्किंग का देखिए इधर है एक दो तीन और ये भी तीन, तो तीन लंबाई गुने चौड़ाई तीन तिया नौ, इसका आंसर हो जाएगा नौ। नेक्स्ट देखते हैं। अब केस स्टडी का दूसरा सवाल है, एबीसी त्रिभुजाकार खेत के शीर्ष है, vertex triangular field has vertex vertices A B and C, जिसकी लंबाई दिया हुआ है, तीनों भुजा की लंबाई दी हुई है 120 मीटर, 80 मीटर और 50 मीटर। किसान खेत की तरफ तीन मीटर स्थान फाटक के लिए छोड़ता है, छोड़ते हुए चारों ओर बाड़ लगवाता है, मतलब तीन मीटर वो जगह छोड़ रहा है बाड़ के, मतलब गेट के लिए। बाड़ लगवाने का खर्च बीस रुपये प्रति वर्ग मीटर है, प्रति मीटर है। तो बाड़ लगवाने के बाद किसान पूरे खेत में धनिए की खेती करता है, पूरे खेत में धनिए की खेती करता है। देखिए ये इसने गेट बना दिया और इस तरह से वो चारों साइड घेर दिया। अब धनिए की खेती लगाना चाहता है तो क्या पूछ रहा है, त्रिभुजा खात कार खेत का अर्ध परिमाप, semi perimeter of this part field. तो 50 और 80 और 120 को जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा 250 का आधा, तो 125, तो अर्ध परिमाप हो जाएगा 125 मीटर। अब खेत का परिमाप क्या कह रहा है, खेत का परिमाप यह तीनों भुजाओं को जोड़ेंगे तो खेत का परिमाप निकल जाएगा एक सौ अस्सी, बीस, सॉरी, एक सौ बीस, अस्सी और पचास को जोड़ेंगे तो 250 आया है सही आंसर। अब कह रहे खेत के चारों तरफ बाड़ लगाने के लिए आवश्यक तार की लंबाई, तो वो चार मीटर तो छोड़ रहा है और इसी साइड में मतलब तीन मीटर छोड़ रहा है, तो 250 में से वो तीन मीटर छोड़ रहा है तो ये हो जाएगा दो सौ सैंतालीस, दो सौ सैंतालीस मीटर हो गया ये इसके लिए।
अब कांटेदार तार लगवाने का कुल खर्च, तो एक मीटर में बीस रुपये लग रहा है, तो दो सौ सैंतालीस को बीस से करें गुना, तो ये हो जाएगा जीरो, सात दूनी चौदह और फोर नाइन फोर जीरो, तो ये हो जाएगा फोर नाइन फोर जीरो इसका सही आंसर। अब कह रहा है कि खेत का कुल क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए, तो कुल क्षेत्रफल ज्ञात करने के लिए हमें पहले अर्ध परिमाप दिया हुआ है जो 125 आया था। अब ये एस हो गया और बाकी एस 125 में से पहला वो देखिए एक बार यहीं पे करते हैं, तो 125 तो ये आ गया 125, और 125 में से 20 गया तो ये हो जाएगा 5 एस माइनस ए, और 80 गया 100 तो ये हो जाएगा 40, 45 हो जाएगा 125 में से 80 गया 45, और ये 50 जाएगा तो ये हो जाएगा 125 में से 50 जाएगा तो 75। तो इसको जब हम सॉल्व करेंगे तो 125 होगा पाँच गुने पाँच गुने पाँच और यह गुने पाँच, यह हो जाएगा पिछहत्तर जो होगा तीन गुने तीन गुने तीन तिया नौ पंच पैंतालीस पैंतालीस और पिछहत्तर होगा पाँच पच्चीस तिया पिछहत्तर। अब देखिए जोड़ा किस किस का बन रहा है, पाँच का जोड़ा बन रहा है, इसमें पाँच का जोड़ा बन रहा है और एक और एक और पाँच का जोड़ा बन रहा है और एक तीन का जोड़ा बन रहा है और अंदर में जोड़ा कौन कौन रहे, तीन और पाँच पंद्रह। तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच पच्चीस पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस तिया तीन सौ पिछहत्तर और रूट पंद्रह, तो तीन सौ पिछहत्तर रूट पंद्रह इसका सही आंसर है, सेंटीमीटर स्क्वायर और सॉरी मीटर स्क्वायर। ये था इसका आज का जो आपको क्वेश्चन पेपर दिया गया था, इसका कंप्लीट आंसर। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।